नमस्कार स्वागत है आप सभी का मैं हूँ प्रीती आई शिरुवात करते हैं हेड्लाइन्स के साथ संसद का मौनसून सत्र आज से जीस्टी समेट कई और एहम विधेकों के पारित कराने पर होगा सरकार का जोर कश्मीर और अरुनाचल की मुद्दे पर सरकार को घेरने की तैयारी में कॉंग्रिस सत्र से पहले सरकार और लोगसभा अध्यक्षने की सरवदलिय बैठाक विपक्षिस सहयोग की अपील प्रधान मंत्री का सत्र को सुचारू रूप से चलाने पर जोर जम्मू कश्मीर में कर्फ्यू जारी हिंसक भीड का बांदीपुरा में सेना के कैम्प पर हमला सी आर पी एफ के दो हजार अतरिक्त जवान और तैनाथ उत्तराखंड और हमाचल में बारिश से जानमाल का भारी रुकसान, अलग-अलग हादसों में दस की मौत, राजस्थान के करॉली में बार की स्थिती कम्पी और तुर्की में अब तक 6 हजार से जादा गिरफतारियां पकड़े गए लोगों में वरिश्ट सैन्य अधिकारी और जजज शामिल सजाय मौत के प्रावधान पर संसद कर सकती है विचार संसद का मौनसून सत्र आज से शुरू हो रहा है सत्र अगले महिने की 12 तारीक तक चलेगा जिसमें 20 कामकाजी दिन होंगे मौनसून सत्र में सरकार का जोर GST समेथ कई एहम विधेकों को पारित कराने पर होगा संसद में 56 लंबित बिलो पर भी चर्चा होने की उमीद है लोगसभा में 11 और राजसभा में 45 बिल लंबित है GST के अलावा सरकार, मेडिकल और डेंटल कॉलेजों के लिए संयुक्त प्रवेश परिक्षापर अध्यादेश की जगा लेने वाले तीन विधेकों और साथी शत्रू संपत्ते खानून में संशोधन के विधेक को पारित कराने पर जोड़ देगी वही मुखे विपक्षिदल कॉंग्रेस ने अरुनाचल प्रदेश समेट कई और हैं मुद्दों पर सरकार को घेरने की रंडीती बनाई है कॉंग्रेस जीएस्टी की दर को सम्विधान संशोधन बिल में शामिल करने की मांग कर रही है मौनसून सत्र से पहले रविवार को सरकार की सर्विदलिया बैठेक में प्रदान मंतुरी नरेंदर मोदी ने जीएस्टी पर विपक्षी दलों से सहयोग की अपेल की उन्होंने कश्मीर पर एक सुर में बोलने के लिए सभी दलों का अभार जदाया कॉंग्रेस ने कहा कि वो जनता के हित वाले विधेकों का समर्थन करेगी जबकि दूसरे दलों ने और चर्चा की मांग की प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी ने सर्फ दले बैठक में मौनसून सत्र के सुचारू संचालन के लिए सभी दलों से सहयोग की अपील की उन्होंने कहा कि जीएस्टी बिल देश हित में है और दलगत राजनीती से उपर उठकर सब को इसका समर्थन करना चाहिए जीएस्टी पर प्रधान मंत्री की ये अपील कॉंग्रिस से कई दौर की चर्चा की बाद आई सरकार को उमीद है कि सत्र में उसे सभी दलों का सहयोग मिलेगा राजसभा में विपक्ष के नेता गुलाम नभी आजाद ने राज़िपालों के कारेकाल का दौरुपयोग, महंगाई और कश्मीर जैसे मसले उठाने की भी बात कही केंदरी ये सरकार को अपनी विपक्ष की सरकारों को गिराने का काम बंद कर देना चाहिए दूसरा मुद्दा उठा है मैंने कश्मीर का कि कश्मीर का एक बहुत ही गंबीर मुद्दा है कश्मीर की मुद्दे को आज उसको सिर्फ कश्मीर में नहीं देखना चाहिए बलके इसको अंतरराष्टे परतिपक्षमन देखना चाहिए, उस हालात मन देखना चाहिए। CPM और समाजवादी पाटी ने GST पर सर्फ दल्य बैठक बुलाने की मांग की। दोनों पाटियों ने आरूप लगाया की सरकार सिर्फ कॉंग्रिस से बात कर रही है जो उचित नहीं है। पार मंत्री ने बताया की सरकार 16 विधहकों को विचार के लिए पेश करेगी। मौनसून सत्र 12 अगस तक चलेगा और इस दोरान 20 बैठके होंगी। टृती मिश्रा, राज्यसभा टीवी। और अविवार को लोगसभा स्पीकर सुमित्रा महाजन ने भी सर्विदल ये बैठक की। सुमित्रा महाजन ने सत्र को बहतर तरीखे से चलाने के लिए सभी दलों से सहयोग की अपील की। बैठक के दोरान विपक्षी दलों की नेताओं ने कश्मीर में तनाव, महंगाई और अनुनाचल प्रदेश के संदर्व में राज्यपालों के अधिकारों से जुड़े मुद्दे उठाए। स्पीकर ने सभी जरूरी मुद्दोपन नियमों के तहट चर्चा कराने का भरोसा दिया है। में जो हो रहा है उस पर चर्चा की अप्यक्षा की जा रही है वो बात वी उटेगी कई बात वे जो कवरर्नर के इस पर भी कुछ रूली पर चप्राइस तो एक विशे हैं ही ऐसे आनेक आनेक विशे पर आज सभी हमारे अरुनाचल प्रदेश को रविवार को नया मुख्य मंतरी मिल गया। जिपाल तथागत राई ने उन्हें पद और गुपनियता की शापत दिलाई। पेमा देश के सबसे कम उम्रिके मुख्य मंतरी है। शापत लेने के बाद मुख्य मंतरी ने जल्दी मंतरी मंदल के गठन और राज्य के विकास की बात कही। पेमा खांडू के साथ ही चोवना में ने उप मुख्य मंतरी पत की शपत ली। उप मुख्य मंतरी ने कहा कि पार्टी के सभी वरिश नेताओं का सरकार को पूरा समर्थन हासिल है। वहीं बीजेपी ने कहा कि नबाम तुकी के स्थीफे के बाद ये साबित हो गया है कि उनके पास बहुमत नहीं था। शनिवार को नाट के घटना क्रम में पेमा खांडू को कॉंग्रिस विधायक दल का नेता चुना गया था। वहीं बाम तुकी ने मुख्य मंतरी के पत से स्तीफा दे दिया था। पेमा खांडू को कॉंग्रिस के 45 और दो निर्दले विधायकों का समर्थन हासिल है। शनिवार के नाम के एलान के बाद कॉंग्रिस ने रनीती पर काम शुरू कर दिया है। इसके तहत रविवार को मुख्य मंतरी पत की दावेदार शीला दिख्षित और प्रदेश अध्यक्ष राजबबर एक साथ लखनों पहुचे। तो कारी करता उत्साह में थे। एरपोर्ट से लेकर कॉंग्रेस मुख्याले तक हर जगा पार्टी कारी करताओं ने उनका स्वागत किया। कांग्रेस नेताओं का ये जमावड़ा विधान सभध चुनाव की प्रचार रनीती को ले कर था। इसके जरीए पार्टी कारी करताओं में जोज भी भरना चाहती है। राजबबर ने कहा कि उत्तरपरदेश में जीत के लिए वो मन लगा कर काम करेंगे। कांग्रेस ने पिछले सब्ता उत्तरपरदेश के लिए नई टीम का एलान किया था। फिलाल उत्तरपरदेश की 403 सरदस्यों वाली मौजूदा विधान सभध में कांग्रेस के 29 विधायक हैं। राजे में कांग्रेस तीन देशक से भी जादा समय से सत्ता से बाहर है। राजे में उनकी पार्टी राजे में अगले साल होने वाले विधान सभध चुनाओं के मिशन की शिरुवात करेगी। रैली को सफल बनाने के लिए मौरे ने प्रदेश के कई जिलो में जन संपर्क का कादिक्रम भी रखा है। अपनी पार्टी को विस्तार देने के मकसद से स्वामी प्रसाद मौरे बिएसपी के ही पूर्विने इतार के चौधरी और बाबु सिंग कुश्वाह से संपर्क बनाए हुए हैं। पिछले महीने मौरे ने मायवती पर टिकट बेशने कारूप लगाते हुए बिएसपी से नादा तोड लिया था। दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन के चौधरी वाल ने रविवार को टौक टू एके में लोगों के सवालों के जवाब दिये। जवाब देने से पहले उन्होंने करीब 35 मिनट तक दिल्ली सरकार के काम गिनाए। इस दौरान उन्होंने मोदी सरकार पर आरोप लगाते हुए कहा कि दिल्ली से केंदर सरकार भारत पाकिस्तान वाला रिष्टा रखती है। अगर मुझे काम करने दिया गया तो दो साल में दिल्ली को लंदन जैसा बना दूगा। केजरिवाल के इस कारेक्रम को विपक्ष ने आड़े हातों लिया और उन्हें नसीहत भी दी। अगर आप वास्त में दिल्ली की जनता के और जनता के सवालों से सारोकार करना चाहते हैं तो मैं कहता हूँ कि आप आईजी स्टेडियम के अंदर या दिल्ली के बड़े किसी स्टेडियम के अंदर आप सामने बैठिये और लाइव जनता के सवाल जवाब करिये। इजिरिवाल जी ने मोदी जी के तरस पे ही मोनोलाग का एक तरफा भाशन का खारिक्रम जंता के पैसे से शुरू कर दिया। करके अपनी बाद जंता को सुनाना चाहते हैं। दिल्ली में मुफ्त वाइफाई से जुड़े सवाल पर उन्होंने कहा कि इसमें दो से तीन साथ लगेंगे। अलगावादियों के बंद के कारण कश्मीर घाटी के सभी दस जिलों में रविवार को भी कर्फियों लगा रहा। कानून वैवस्ता बनाई रखने के लिए प्रेशासन ने ये कदम उठाया है। सम्विदंशेल स्थानों पर अतिरिक्त सुरक्षा बलो की तैनाती की गई है। सोमवार से खुलने वाले घाटी के स्कूल कॉलिजों को 24 जुलाई तक बंद रखने का आदेश दिया गया है। केंदर सरकार ने CRPF के 2000 अतिरिक्त जवानों को घाटी भेजा है। पिछले सब तहां भी 2800 अतिरिक्त जवानों को भीजा गया था। उधर कॉंग्रेस ने रविवार को बैठक कर घाटी के हालात की समिक्षा की। बैठक में पार्टी की वरिष्ठ नेता, अंबिका, सोनी और सल्मान खुर्शीद भी मौजूद थे। कॉंग्रेस नेताओं ने आरोप लगाया कि PDP, BJP गडबंधन से लोग नाखुश हैं और हिंसा की सबसी बड़ी वजा यही है। कश्मीर में हजारों लोगों से बात करने की जरूरत है, हर तहरीक से बात करने की जरूरत है। लेकिन अभी तक ऐसा कहीं कोई ऐसा कोई इशारा नहीं हुआ कि वो आमादा है बात करने के लिए। कश्मीर में हिजबुलातन की बुरहानवानी के मारे जाने के बात तनाव शुरू हुआ था। अलगावादियों ने अपनी हरताल सोमवार तक के लिए बढ़ाने का एलान कर रखा है। जगड़ा हो रहा था तो मुझसे कहते हैं जाते वब इससे अच्छा तो यह है इंदराजी वापस आ जाते हैं। कागस पर उतर आई हर बात। मैंने का मुराजी भाई मुबारिक हो यह काम तो बहुत हो जाता है। कम होता अगर तो मुझे राही मिस्टर बन्ने देदें। देखा देश को बनते हुए। काम्याबी की मंजले टैक करते हुए। कलम के सफर का नया अंदास। शेष्ट संपातकों से संबाद। पत्रकार को राजनी जी नहीं कर पाते। कलम कवा है। देखिए सिर्फ राजी सभा टेलिविजिन पर। रिजर्व बैंक की गवणर रगुराम राजर ने आलोचुको को करारा जवाब दिया है। उन्वे आलोचुको को से ये बताने के ले कहा है कि आखिर मुधरस फीती कैसे कम हुई है। उन्होंने कहा कि विकास दरपर महंगाई को stew देने जैसे जी से बहुत कम है। ये महंगाई कैसेusे बहुत कम है। राजन ने माना कि आर्थिक सुधार की रफ़तार को लेकर निराशा जरूर है लेकिन इसकी वजह लगातार दो साल से पढ़ रहा सूखा और वैश्विक अर्थविवस्था की खराब सिती है चार सेतंबर को आर्बियाए गवर्नर के पद से रिटायर होने वाले राजन ने कहा कि धाचागत सुधारों को लागू करना सबसे बड़ी चुनौती है उत्तरप्रदेश के एटा में जहरीली शराब से मरने वालों की तादाद बढ़का 26 हो गई है पुलिस ने मुख्या रोपी श्रीपाल को बीती राथ एटा से गिरफतार कर लिया वहीं आपकारी विभाग और पुलिस के ग्यारा अधिकारियों को निलंबित कर दिया गया है ये घटना शुकरवार की है जिले की लोहारी दर्वाजा और लोखेडा गाओं की कुछ लोगों ने शराब पी थी शेपिड़ितों के आख की रोशनी चले गई सरकार ने बृतकों के परिजनों के लिए दो लाख रुपे की मदद का इलान किया है बात मौसम की उत्तर भारत में भारी बारिश अब लोगों के लिए बड़ी आफ़त बन गई है उत्तरा खंड, हिमाचल, उत्तर प्रदेश के कई लाखों में भूस खलन और बारिश से जानमाल क्या भारी नुकसान हुआ है उत्तरा खंड में अब तक 10 लोग जान गवा चुके हैं वहीं राजस्तान के करॉली में बार की सिती गंभीर हो गई है ये तस्वीरें हैं देश के अलग-अलग शेहरों की एक तरफ जहां पहाड़ी राजे हिमाचल प्रदेश और उत्तरा खंड में बारिश के बाद भूस खलन से यातायाद बाधित और लोग परिशान हैं वहीं दूसरी तरफ तमिलनाडू के मदुरई में भारी बारिश से लोगों को गर्मी से रहत निली है उत्राखन में जारी मुशलाधार बारिश से जन जीवन अस्त्रियस्त है गड़वाल और कुमाओं में सड़क की यातायाद बाधित है भारी बारिश की चलते हरिद्वार में गंगा नदी खत्रे की निशान से उपर पहुँच गई है जिसका असर यातायाद पर भी पड़ा है आसपास के निचले इलाकों में अलर्ड जारी किया गया है भुसखलन से बद्रीनाथ जोशी मट समेत कई राजमार बंद हो गए हैं सैंकडों मुसाफिर रास्ते में फसे हैं वही बारिश के थमने के लिए महिलाएं विशेश परातना कर रही है हिमाचल परदेश में भी बारिश से भारी नुकसान हुआ है असम में भारी बारिश और उसके बाद आई बार ने 6 जिलों को चपेट मिले लिया है दो लाग से जादा लोग पलायन को मचवूर हुए हैं वहीं दिल्ले में जारी बारिश से लोगों को जल जमाव और ट्रैफिक जाम से दोचार होना पड़ा है बिरो रपोर्ट राच्चे सभा टीवी यात्रियों को अब अधिक्तम 20,000 रुपे तक मुआवज़ा दिया जाएगा भारते वे मानपत्तन प्राधिकरण या एक अगस्ते नए दिशा निर्देश लागू करने जा रहा है जिसके तैद फ्लाइट रद होने पर एरलाइन्स कंपनियों को 10,000 रुपे जुर्माना देना होगा वहीं घंटे फ्लाइट में 2 घंटे की देरी पर भी इतना ही हरजाना दिया जाएगा इसके लावा और वुकिंग की वज़े से जगा नहीं मिलने पर यात्रियों को 20,000 रुपे मुआफ़जा मिलेगा अब तक एरलाइन्स कंपनियों को फ्लाइट कैंसल होने या देरी से उड़ान भनने पर 4,000 रुपे जुर्माना देने का प्रावधान है अमेरिका में लुसियाना के बैटन रूज में रविवार को हुई गोली बारी में तीन पुलिस अधिकारियों की मौत हो गई जबकि कई जखमी हुए हैं पुलिस ने हमला वर को मौफे पर ही मार के राया एक घटना पुलिस एड़कौटर के पास हुई हमले के वक्त पुलिस एक अश्वेट मौत के विरोध में प्रदशन कर रहे लोगों को गिरफतार कर रही थी पीती पाथ जुलाई को बैटन रूज में एक अश्वेट के मारे जाने के बाद देशपन में प्रदशन हो रहे हैं हाल ही में डलास में हुए ऐसे ही प्रिदेशन के दोरान हुई फाइरिंग में पांच पुलिस कर्मियों की मौत हो गई थी राश्पति बराक उबामा ने इस घटना की निंदा की है तुर्की में हुई हिंसा में मनने वालों की तादाद बढ़कर 290 हो गई है तख्ता पल्ट की कोशिश नाकाम होने के बाद अब बागियों की गिरफतारियों का दौर जा रही है सरकार के मताबक अब तक 6000 लोगों को पकड़ा जा चुका है हाला के भी गिरफतार लोगों की तादाद में और इजाफा भी हो सकता है फिरासत में ले गए लोगों में वरिष्ट सेन्य दिकारी और नियाएधी शामिल है पश्ची में प्रांट डेनिजली में पचास से जादा वरिष्ट सेन्य दिकारी को पकड़ा गया है इस बीच तुर्की के राश्पते रिसेप तयेब और्दुगन ने कहा है कि संसद में मौत की सजा के प्रावधान पर फिर से विचार हो सकता है उन्होंने आरोप लगा है कि तक्ता पलट के पीछे तुर्की मौलवी फातुला गुलेइन का हाथ है अलाकि गुलेइन ने सिंकार किया है फ्रांस के दक्षिन शेहर नीस में ट्रक के जरी हुए आतंकी हमले के मामले में पुलिस ने दो और सक्दिक्दो को हिरासत में लिया है जबकि पांच लोगों को पहले ही गिरफतार किया जा चुका है इनमें हमलावर मुहमद लाहुए इस बुलेल की पत्नी भी शामिल है जो अलग रह रही थी इस हमले के जिम्मेदारी आतंकी संगटन स्लामिक स्टेट ने ली है चौदा जुलाई को नीस में के बाल्टीस में बाल्टीस दिवस हमारों के दौरान हमलावर ने ट्रक के नीचे कई लोगों को कुचल दिया था इस हमले में 84 लोगों की मौत हो गई थी और करीब 300 लोग जखमी हुए थे हमले के दोरान पोलिस ने हमला वर को मार गिराया था दुनिया में ऐसे ही ऐसे कम ही लोग पैदा होते हैं जिनका जीवन अपने आप में दर्शन होता है वो दुनिया में आते हैं दुनिया से जाते हैं लेकिन उनका असर उनका प्रभाव हमेशा बना रहता है ऐसे ही एक शक्स हैं नेलसन मंडेला जिनकी आज जेनती है या ये आद करते हैं मदीबा को विरासत पाने के लिए खून का, जाती का या देश का रिष्टा जरूर नहीं होता विरासत मिलती है अपने काउं से महत्मा गांधी की विरासत को आधुनिक यूग में अगर किसी शक्स ने आगे बढ़ाया तो वो थी नेलसन मंडेला या कहें लोगों के प्यारे मदीबा ऐसा नहीं था कि मदीबा ने शुरू से ही गांधी के रास्ते पर चलना शुरू कर दिया था रंगभेद के खिलाफ उन्होंने हत्यार भी उठाए लेकिन जल्द ही उन्हें एहसास हो गया कि हिंसा से ही हिंसा का जन्म होता है एक ऐसी हिंसा क्रांधी के अगवाई करते वक्त उन्हें गिरफतार किया गया और आजीवन कारवास की सज़ सुनाई गई जेल में वो गांधी के दर्शन से रूबर हुए और धीरे धीरे एक नए नेलसन मंडिला ने जन्म लिया जो सत्ते के राजनिती करता था जिसके विवहार से उसके गोरे जेलर तक उसकी इज़त करते थे मंडिला के इस नए रूप ने दक्षिन अफरीका के लोगों को लड़ने का नया हथियार दिया जिसमें खून खराबे के लिए कोई जगा नहीं थी और आखिरकार वो अपने मकसद में कामियाब रहे जेल से बाहर आए तो उन्होंने दक्षिन अफरीका से रंगभेद हटा कर नई सरकार की स्थापना की 1993 में उन्हें नोबेल शांती पुरसकार दिया गया 1994 में वो दक्षिन अफरीका के राश्रपती चुने गए और अपने वादे के मुताबिक 1999 में उन्होंने राजनीती से स्थन्यास ले लिया इसके बाद भी वुरंधेत के खिलाफ काम करती रहे 5 दिसंबर 2013 को जब उन्होंने दुनिया से विदा ली तो बड़े बड़े नेता उन्हें आखरी सलाम देने पहुँचे मदेबा उस वक्त दक्षिन आफ्रीका के ही नहीं बलकि पूरी दुनिया के नेता बन चुके थे दिरो रपोर्ट राज्यसभा टीवी हिंदी फिल्मों के पहले सूपरस्टार राजेश खना के आज पुनितिती है राजेश खना एक ऐसे कलाकार थे जिन्होंने अपने अभिने से जनता का ही नहीं बलकि आलोचको का भी दिल जीता राजेश खना के सदबहर स्टाइल और अंदाज के पीछे एक मंझह कलाकार छिपा था पाव मुशाय आज तक किसी ना अपनी मौत नहीं देखी लेकिन मैं वह अबागा हूँ जो हर रोज हर पल हर लमा अपनी मौत देख रहा है फिल्म नौकर इत्थिफाक अमर प्रीम और आनंद जैसे फिल्मों में उन्होंने लीक से हटकर रूल किये काका की काम्याबी का दौर 1979 से 1971 की बीच रहा उनकी एक के बाद एक पंदरा सूपर हिट फिल्मे आए अपने दौर के फिल्मों में उन्होंने कई तरह की किरदार निभाए कहीं दिल फेक आशिक, कहीं माबाप की एक लौती आस, कहीं जेल से भागा कैदी हालाकि असी का दशक आते आते सिनिमा का बुरा दौर शुरू हुआ तो राजेश खन्ना का सूरज भी धलनी सा लगा लेकिन इस दौरान भी उन्होंने अवतार, आज का MLA राम अवतार और सौतन जैसी हिट फिल्म में दे नब्बे के दशक में राजेश खन्ना ने राजनीती में कदम रखा और 1992 में लोकसभा में पहुचे राजेश खन्ना ने उस दौर में युवाओं को एक अलग स्टाइल दी और उनके फिल्म आनन्द में वो दर्शकों को जिन्दगी का फलसफा दे गए और अब आखर में हिट लाइन्स संसत का मौन्सून सत्र आज से जियस्ट समेथ कई और एहम विधेकों को पारित कराने पर होगा सरकार का जोर कश्मीर और अरुनाचल के मुद्दे पर सरकार को घिरने की तैयारी में कॉंग्रेस सत्र से पहले सरकार और लोकसबाद दक्षने की सर्वदलिय बैठा को विपक्ष से सहयोग की अपील प्रधान मंतरी का सत्र को सुचारू रूप से चलाने पर जोर जम्बू कश्मीर में कर्फ्यू जारी हिंसन भीड का बांदीपुरा में सेना के कैम्प पर हमला सीर पीएफ के दो हजार अतरिक्त जवान और तैना उत्तरा खंड और हिमाचल में बारिश से जानमाल का भारी लुपसान अलग-अलग हाथसों में दस की मौत राजस्थान के करॉली में बार की स्थिती गंभी तुर्की में अब तक 6,000 से जाद अगे रफ्तारियां पकड़े गए लोगों में वरिश्ट रसे निदिकारी और जज़ शामिल सजाए मौत के प्रावधान पर संसंत कर सकती है विचार फिलाल इस बुलिटर में इतना ही आगे देखे मीडिया मंधन नमस्कार